नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नैना और आप देख रहे हैं न्यूस 31 उत्राखन उत्राखन में खराब मौसम के चलते लगातार मलबा आने और पहाडी छेतरों में भुसकलन के मामले बढ़ते जा रहे हैं और अब मौसम विभाग ने एक बार फिर से एक बड़ी चेताबनी देकर लोगों को अलट रहने को कहा है वहें विभाग के अनुसार 5 अगस तक राज्यभर में भारी बरसात होने के असार है तो क्या है विभाग के ये बड़ी चेताबनी चलिए आपको बताते हैं उत्रकड में लगातार हो रही बारिश किसानों के साथ ही आमजन के लिए भी मुसीबत का सबब बनी हुई है राज्यभर में जहाँ एक तरफ लोग लगातार हो रही बारिश से परिशान है तो वहीं बारिश के चलते खेती को भी भारी नुकसान पहुचा है आलम ये है कि पहाडों में भुसकलन होने से जहां एक तरफ सड़के तूटी पड़ी है तो वहीं दूसरी तरफ किसानों की खेतों में पानी भरने से उनकी फसलों को खासा नुकसान पहुचा है वहीं अब इन सब के बीच मौसर विभाग ने अलट जारी करते हुई लोगों को पांच अगस तक सतर्क रहने को कहा है साथे विभाग ने भारी बारिश के साथ कई जगाओ पर अकाश्य बिजनी गिरने की चेताबनी जारी की है विभाग ने इसके अलावा लोगों से बारिश के दौरान जरूरी होने पर ही घर से बाहर निकलने को कहा है साथे नर्दिनालों से भी दूरी बनाने के लिए कहा है विभाग ने लोगों को कहा है कि विभाग के अनुसार अगले 5 अगस तक राज्यभर में भारी बरसात होने की संभावना है जिसके लिए सभी जिलोकिय जुलादिकारियों को अलट भेजा जा चुका है